स्यादातर लोग ना तो पौश्टिक खाना खाते हैं और ना ही शाररिक व्यायाम करते हैं, जिसके कारण उनकी उर्जा और काम करने के शमता दिन भर दिन कम होती जाती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम आफिस में रहते हैं और हमें बहुती इंपोर्टनट काम या फिर मीटिंग आ जाती हैं पर हम उस टेट में बिलकुल भी नहीं रहते कि हम वो काम कर सके या फिर मीटिंग अटेंड कर सके। ऐसे में हमारे शरीर को इंस्टेंट एनरजी की जरूरत पड़ती है। इसे लिए आसकाई गुरू आज आपके लिए लाए है कुछ पाच ऐसी चीजे जिसे खाते से आपके शरीर को मिलेगी इंस्टेंट एनरजी। तो चलिए देखते हैं ऐसी कौन से पाच चीजे हैं जो थकान मिटा कर शरीर में तुरंट एनरजी लाती है। नारियल नारियल खाना और इसका पानी पीना दोनों आपकी सेहत के लिए बहुती फाइदेमंद होता है। और इससे शरीर में तुरंट भरपूर एनरजी आ जाती है। नारियल खाने से मुटापा कंट्रोल होता है और यादाश तेज होती है। इसे खाने से नींद अच्छी आती है और शरीर को भरपूर पोशन मिलता है। 100 ग्राम नारियल में लगबग 310 काल्री होती है, सिफ़ 10 विल invented cholesterol होता है, 790 विलिग्राम सोडियम होता है, 9 ग्राम प्रोटीन होता है, 10 ग्राम शुगर, 10 ग्राम विटामन, 6 ग्राम विटामन C, 15% केल्षिम और 10 % आयरं होता है। इसलिए इसे खाने से आप काम के दौरान जल थकावट नहीं मैसूस करेंगे। केला केला आसानी से पचने वाला फल है और ये शरीर को सबसे तेज एनरजी देता है। केले में धेर सारा पुटैश्यम होता है और एक खास इलेक्ट्रोलाइट होता है जो माश पेशियों को दुरुस्त करके उन्हें काम करने की ताकत देता है। एक केले में लगबग 105 कलरी एनरजी होती है, 422 मिलिग्राम पुटैश्यम होता है, 0 ग्राम कोलेस्ट्रोल, 14 ग्राम शुगर और 3 ग्राम फाइबर होता है। इसके अलावा इसमें विटामिन सी, आइडिन और कैश्यम के साथ साथ धेर सारा अंटि ऑक्सिडेंट्स होता है, जो शरीर की कई गंबिर बिमारियों से रक्षा करता है। अनार अनार स्वात और सेहत के लिए एक बेहतरीन फल है। अनार आपको दिल की बिमारियों से बचाता है और शरीर को तुरंद एनरजी पहुचाता है। 100 ग्राम अनार में लगबग 83 कैलोरी एनरजी है, सिफ 1 ग्राम फैट है, 3 मिलिग्राम सोडियम है, 34 मिलिग्राम पोटैशियम है, 4 ग्राम फाइबर है, 14 ग्राम शुगर और 2 ग्राम प्रोटीन होता है। इसके अलावा, इसमें 18 परसन से ज्यादा विटामिन C, कैल्शिम और आईरन होता है। ये शरीर की कमजोरी को दूर करके शरीर को सैकडो बिमारियों से बचाता है। पपीता खाने से भी आपकी ठकान कम होती है और शरीर में तुरंट एनरजी आती है। पपीता आपको आथ्राइटिस और जुकाम से बचाता है। इसके अलावा, पपीता पैसिव स्मोकिंग या सेकेंड हैंड स्मोकिंग का प्रभाव कम करता है। एक सामान्य आकार के पपीते में लगबग 336 कैलरी एनरजी, 62 mg सोडियम और 1421 mg पोटैशियम होता है। 61 g शुगर और 4 g प्रोटीन भी होता है। पपीते में विटामीन A 148% होता है। विटामीन C 793% होता है और कैल्शियम करीबन 16% पाया जाता है। इसलिए अगर आपको विटामीन A या विटामीन C की कमी है तो आपको पपीता खाना चाहिए, वो आपके शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है। संत्रा संत्रा में धेर सारी एनरजी और भरपूर विटामीन होता है। इसमें मौजूद ग्लूकोस शरीर को डी हाइडरेशन से बचाता है। अगर आप बहुत ठकान महसूस कर रहे हैं तो दो संत्रा और तीन-चार बदाम खा ले। शरीर में तुरंत एनरजी आ जाएगी। एक संत्रे में लगबग 45 कैलरी एनरजी होती है, 174 मिलिग्रम पुटैच्टियम, 9 ग्रम शुगर और 85% विटामिन C होता है। इसके अलावा संत्रे में कई अंटि ऑक्सिडिन्स भी होते हैं। इसे खाने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है, किड्नी रोगों और पत अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए, थांक यू।